Welcome back to your favourite channel Fantasy CricBall. IPL 2024 का अगला मुकाबला जो कि खेला जाने वाला है पंजाब और चेन्नई के बीच में। गाइस संडे होने वाला है फंडे, क्योंकि बैक टू बैक दो मुकाबले होने वाले हैं। पहला मुकाबला जो पंजाब और चेन्नई खेलेगी, दूसरा मैच जो कि लखनऊ और कोलकाता का, वो भी धमाकेदार मैच होगा, उसकी भी वीडियो आपको बहुत जल्द मिलेगी। लेकिन इस वीडियो में हम पहले मैच की बात करेंगे। मैच नंबर 53 PBKS vs CSK 5 मई दोपहर में साढ़े तीन बजे धर्मशाला के मैदान में ये मुकाबला खेला जाने वाला है। और आपको बता देती हूँ कि चेन्नई की टीम 12 साल बाद धर्मशाला के मैदान पे उतरेगी। 12 साल पहले चेन्नई की टीम ने धर्मशाला पे मैच खेला था, जिस मैच को पंजाब किंग्स ने जीत लिया था। और इसके अलावा एक और कुछ चीजें मैं आपको कुछ ऐसे ऐसे फैक्ट इस मैच के लेके आई हूँ ना, यहाँ पर मजा आ जाएगा आपको। अगर आपने वीडियो देख ली तो आप समझ लो 100% विन रेट है। लास्ट मैच में भी अगर जिसने वीडियो देख के टीम बनाई है, वन साइडेड विनिंग जा रही होगी, क्योंकि अपनी वीडियो वाली टीम में हमारे पास शाहरुख भी था, हमारे पास डेविड मिलर भी था, कैमरन ग्रीन भी था, सारे हाई पॉइंटर हमारे टीम में थे। आप जाके मेरी पिछले मैच की वीडियो चेक भी कर सकते हो। लेकिन अभी बात करेंगे इस मैच की कि गाइस इस मैच में कौन जीतेगा कौन हारेगा और आपकी फैंटेसी में कौन दिलाने वाला है सबसे ज्यादा पॉइंट, क्योंकि जहां एक तरफ होंगे बात करें जॉनी बेयरस्टो की, रिले रॉसो की, इसके अलावा सैम करन कप्तान खुद बात कर ले जो इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, जितेश शर्मा की बात कर ले या गेंदबाजी से अर्शदीप, रबाडा और शशांक सिंह जैसे खिलाड़ी जो कि काफी अच्छी परफॉर्मेंस इस मैच में बैटिंग के थ्रू दे सकते हैं। यहाँ बात करेंगे हम सीएसके की टीम की। लास्ट को अगर आखिरी मैच भी सेम टीम दोनों टीम ने खेला है और लास्ट मैच में भी यहाँ पर पंजाब ने बाजी मार ली थी। चेन्नई के मैदान में आखिरी मैच हुआ था चेन्नई पंजाब, इसके जस्ट पहले और बैक टू बैक फिर से खेलने जा रही है चेन्नई पंजाब। तो क्या वहां या वो बदला चेन्नई क्या यहाँ पूरा कर पाएगी, उस मिली हार का बदला यहाँ धर्मशाला के मैदान में ऋतुराज की टीम ले पाएगी और इस मैच में राज कर पाएगी? तो इनकी तरफ से नजर आएंगे कप्तान खुद। बात करेंगे ऋतुराज की, अजिंक्य रहाणे क्या इस मैच के ट्रम्प प्लेयर हो सकते हैं, डेरिल मिचेल की बात कर ले, जडेजा की बात कर ले, मोइन अली क्या इस मैच को खेलेंगे ना खेलेंगे, ये अपने आप में एक बड़ा क्वेश्चन मार्क, और उनकी जगह पे कौन खेलेगा ये भी मैं आपको बताऊंगी। गेंदबाजी में पथिराना की बात कर ले या रिचर्ड ग्लिसन जो कि टीम में आ गए और जबरदस्त गेंदबाज है, इस मैच के ट्रम्प प्लेयर बन सकते हैं। तो गाइस बहुत सारी बातें करेंगे, सीवीसी किसको क्रिएट करना है, और जैसा मैं हमेशा आपसे कहती हूँ अगर आपने वीडियो की एक एक चीजें समझ ली और सीवीसी कैप्टन जो हमारी टीम है आपने देख लिया ना, आप मैच में ऑलमोस्ट आप 80% मैच वहीं जीत चुके हो। लास्ट कुछ मैच देखेंगे जहां दोनों टीम आमने सामने भिड़ी थी, तो ड्रीम टीम का हिस्सा कौन कौन से खिलाड़ी बने थे। तो गाइज यहाँ पर आप देखोगे तो विकेट कीपर में आपको जॉनी बेयरस्टो का नाम यहाँ दिखता हुआ, यहाँ प्रभसिमरन और जितेश और धोनी का भी नाम। तो विकेट कीपिंग में आपके चारों ही विकेट कीपर लास्ट तीन मैच में देखो एक एक बार ड्रीम टीम का हिस्सा बन चुके हैं। इसके अलावा हम बैटर से देखेंगे तो कॉमन प्लेयर हमें ऋतुराज यहाँ पर दिखेंगे जो दो बार नाम जिनका आ चुका है। इसके अलावा रोसो, रहाणे और शशांक सिंह का नाम दिख रहा है, शिवम दुबे का नाम यहाँ पर दिख रहा है, जितेश का नाम यहाँ पर भी और जितेश का नाम यहाँ पर भी। ग्रैंड लीग की टीम में आप जितेश को ट्राई करो यहाँ पर, ठीक है।
यहाँ बात करेंगे ऑलराउंडर सेक्शन से तो सैम करन का नाम यहाँ पर है, सैम करन का नाम यहाँ पर भी है। इसके अलावा अगर हम कोई कॉमन प्लेयर तो कोई दिख नहीं रहा है, लेकिन जडेजा का नाम एक बार आ चुका है, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन से राहुल चहर वीसी बने थे लास्ट मैच में। इसके अलावा अर्शदीप, ब्रार, रबाडा सबको विकेट मिली थी, शार्दुल को विकेट मिली थी। उसके पहले आप देखोगे तो देश पांडे और पथिराना भी यहाँ पर नाम आ चुका है और इस मैच में अर्शदीप और राहुल का नाम यहाँ पर भी है। और आप स्पेशली एक चीज नोटिस करो तो मैक्सिमम जो आपके सीवीसी क्रिएट हुए हैं ना, तीनों बार बॉलिंग सेक्शन से हर बार नाम आया है किसी भी प्लेयर का, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी। तो ये एक कॉमन चीज है। बाकी आप विकेट बैटर और विकेट कीपर के साथ भी जा सकते हो। तो आप स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है गाइस। अब बात आपको मैं बताऊंगी कि जो हमारी फाइनल टीम आती है वो आती है टेलीग्राम पे, वो लाइनअप के बाद आती है। वो आपको आफ्टर एनालिसिस जब प्लेइंग इलेवन पता चलती है टॉस जीतने के बाद पहले बैटिंग पहले बॉलिंग कौन करता है उसके अकॉर्डिंग बिल्कुल फ्री टीम मिलती है, जिसके एक भी रुपए चार्ज नहीं किए जाते। तो अगर आपको फ्री में टीम चाहिए तो गाइज आप हमारे साथ टेलीग्राम पे जुड़ जाओ। अगर आपको कोई प्रॉब्लम भी आती है फैंटेसी से रिलेटेड, आपके विड्रॉल की या वेरिफिकेशन की, किसी भी ऐप में आपको कुछ भी जानना हो तो आप डायरेक्ट मुझे टेलीग्राम पे मैसेज भी कर सकते हो। और आपको इसके अलावा गिव अवे स्पेशल वीडियो भी होती है, first like first comment best comment of the day. मैं दो क्वेश्चन भी पूछूंगी वीडियो में इजी इजी, उसके आंसर देके भी आप जीत सकते हो। लेकिन कंडीशन है वीडियो पूरी देखनी है और टेलीग्राम का मेंबर होना जरूरी है। तो टेलीग्राम पे आप हमारे साथ जुड़ जाओ और हमारे साथ यहाँ पर जैसे एक लाख से ज्यादा लोगों ने भरोसा दिखाया, आपका भी साथ की जरूरत है गाइस। बाकी जिन लोगों ने इतना प्यार दिया इस एक साल में, आप सबको thank you so much इतना ज्यादा प्यार विश्वास दिखाने के लिए गाइस। अभी रास्ता शुरू हुआ है, अभी मंजिल बहुत दूर है, तो साथ ऐसे ही निभाइएगा। तो जो लोग चैनल में नए हैं चैनल को कर लो सब्सक्राइब। यहाँ नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा सब्सक्राइब बटन का, उसके जस्ट ऊपर ऑप्शन दिखेगा मोर का। जैसे ही आप मोर पे क्लिक करते हो आपके फोन में ओपन होगा पेज, यहाँ पर दिखेगा टेलीग्राम। टेलीग्राम पे आप क्लिक कर देना, आपके फोन में मेरा टेलीग्राम ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ से कर लेना है ज्वाइन। बाकी आप चाहो तो सर्च भी कर सकते हो fantasy cricball ऑफिशियल, लेकिन हमारी प्रायोरिटी होती है कि आप लिंक से ज्वाइन करो ताकि आप रियल चैनल में ज्वाइन हो। और इसी वजह से आपकी सहूलियत के लिए मैंने टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कमेंट बॉक्स में भी पिन किया हुआ है। तो जाओ एक प्यारा सा कमेंट करो मेरे लिए और हमारे टेलीग्राम का हिस्सा बन जाना है, ठीक है। क्योंकि गाइस देखो ये बड़ा मैच है, चेन्नई का मैच बड़ा मैच होता है और बड़े मैच में जीत पक्की है। तो बात करेंगे Punjab Kings versus Chennai Super King की हेड टू हेड की, तो 29 बार आमना सामना हुआ है इन दोनों टीमों का, जिसमें से 15 मुकाबले सीएसके ने जीता है, 14 मैच जीता है पंजाब ने। देखो ये कहानी आपको बहुत लोग बताएंगे तो आपको लगेगा कि ऑलमोस्ट वीडियो सेम ही है, कंटेंट सेम है, स्टैट सेम है, लेकिन मैं आपको कुछ चीजें बताती हूँ। देखो गाइस लास्ट पांच मैच जब ये दोनों टीम आमने सामने थी सीएसके और पंजाब, तो आखिरी पांच मैच जो खेला गया है, आखिरी पांच के पांचों मैच जीता है आपकी पंजाब की टीम ने। पहला एक ये पॉइंट आपको मैंने बता दिया। दूसरा पॉइंट आप बताती हूँ, लास्ट मैच जब ये दोनों टीमें अभी सीजन खेली है उसको भी जीता है पंजाब किंग्स की टीम ने। और 12 साल पहले 2012 में इसी पिच पे धर्मशाला के मैदान में जो मैच खेला गया था सीएसके पंजाब के बीच में, उस मैच को भी जीता है पंजाब की टीम ने। तो ये एक कॉमन चीज है जो आपको, तो क्या यहाँ पर the man the rule the Mahi इस मैच में जीतने वाले हैं, ये तो बाद में पता चलेगा। लेकिन आखिरी जो मैच खेला गया था इसी सीजन का, आप देखो पंजाब ने इजिली चेस करते हुए जीता था। ऋतुराज ने 62 बनाया था, रहाणे ने 29, इसके अलावा शिवम दुबे, ग्लिसन और शार्दुल को एक एक विकेट मिली थी। यहाँ पंजाब की तरफ से बेस्टो 46, रोसू ने अच्छी पारी खेली थी, काफी तेज पारी खेली थी, 43 बनाया था। हरप्रीत बराड़ दो विकेट, अर्शदीप और राहुल को भी विकेटें मिली थी। इससे पिछले सीजन की बात करेंगे, जिस मैच को यहाँ बात करेगा तो इस मैच को भी जीता था पंजाब की टीम ने। यहाँ पंजाब की टीम ने इसको जीता है इस मैच को। इस मैच में अगर हम देखेंगे 200 रन का स्कोर चेज हुआ था। यहाँ गायकवाड़ ने सैंतीस मारा था और रेस पांडे को तीन विकेट मिली थी, जडेजा दो विकेट, पथराना एक विकेट। प्रभसिमरन सिंह ने यहाँ 42 रन खेला था और लिविंगस्टन ने खेला था सैम करन, अर्शदीप राहुल चहर। अर्शदीप राहुल चहर का नाम यहाँ भी है, अर्शदीप राहुल चहर का नाम यहाँ पर भी है, ठीक है। और यहाँ पर से अगर आप देखोगे तो मुझे लग रहा है देश पांडे, जडेजा और पथराना इंपॉर्टेंस रहेंगे। वैसे भी मुस्तफिजुर रहमान अब इस अब बाहर जा चुके हैं, वापसी हो चुकी है, अब ipl का वो हिस्सा नहीं है, बचे हुए मैचेस में वो आपको सीएसके की तरफ से नहीं दिखेंगे, ठीक है। गायकवाड़ की इंपॉर्टेंस इस मैच में रहेगी, बाकी बातें हम आगे करते हैं। लेकिन गाइस देखो ये इंपॉर्टेंट मैच आपको खेलना कहाँ है, तो बड़ा है मैच तो बड़ी करनी है विनिंग, और बड़ी विनिंग करने के लिए आपको फोन में होना चाहिए Real11, जो बिल्कुल रियल प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर अगर आप खेलते हो आपके हाई चांसेस है विनिंग के, लो कंपटीशन है, इजी टू प्ले है, बहुत सारे मल्टीपल फीचर्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा आप गाइस इस तरह से आप ट्रेडिंग में भी बहुत पैसे यहाँ बना सकते हो। कुछ नहीं करना, आपसे छोटे छोटे क्वेश्चन मैथ से रिलेटेड, क्रिकेट से रिलेटेड, जो हम सबको नॉलेज है उससे रिलेटेड पूछे जाते हैं, येस और नो में आंसर करके सिर्फ पैसे बनाने हैं यहाँ पर, ठीक है। और यहीं पर क्यों खेलना है, क्योंकि ये आप फीचर और भी अदर ऐप पे आपको मिल जाएगी, लेकिन अदर ऐप पे जो आपसे कमीशन लिया जाएगा वो ट्वेंटी परसेंट से कम कोई भी ऐप नहीं लेगी। मैंने पूरा मार्केट रिसर्च किया है फैंटेसी का, लेकिन Real11 आपसे ले रहा है मात्र परसेंट पंद्रह परसेंट का कमीशन। तो फटाफट जाओ डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लो और रेफर कोड fcb use जरूर कर लेना। मुझे पता होना चाहिए हमारे क्रिकबॉल फैमिली के कितने सारे लोग हैं जो मेरे साथ खेलते हैं, तो जाओ फटाफट से डाउनलोड करो और रेफर कोड यूज कर लेना है, ठीक है। आगे गाइस बात कर लेते हैं, यहाँ से आगे स्टार्ट करेंगे हम वेन्यू के बारे में बात करने से पहले आपको देखो और भी बता देती हूँ कि ये आपको खेलना कैसे है। तो आपको जब आप मैच ओपन करोगे ना, PBKS CSK open करते हो तो ऊपर में आपको फैंटेसी का ऑप्शन दिखेगा। आप ये सारे कॉन्टेस्ट में किसी में भी खेल सकते हो, ठीक है। यहाँ आपको ओपिनियन का ऑप्शन दिखेगा, आप ओपिनियन क्लिक करोगे तो इस तरह के क्वेश्चन आपके सामने आ जाएंगे। जैसे आपसे पूछा जाएगा Punjab to win the T twenty match versus Chennai, तो आपको क्या लगता है पंजाब या चेन्नई में से कौन मैच जीतने वाली, क्या ये मैच पंजाब जीतेगी? अगर आपको लगता है कि हाँ फिर से पंजाब बीट कर सकती है तो आप येस पे क्लिक करते हो, आपको यहाँ फाइव रुपीज का रेट मिलेगा। आपको यहाँ से क्वांटिटी सेलेक्ट करनी है, एडिट करके यहाँ आपने पांच, मैंने पांच शेयर को किया है तो आप देखो पच्चीस रुपए इन्वेस्ट करके मुझे पचास रुपए मिलेंगे। ना मैंने कोई टीम बनाई है, ना मैंने कोई कैप्टन वाइस कैप्टन चूज किया है और मेरे पैसे बन चुके हैं, ठीक है। तो काफी अच्छा ऑप्शन है, फटाफट जाओ Real11 download करो और मेरे साथ खेलना शुरू करो और पैसे बनाना शुरू करो। लोग बहुत पैसे बना रहे हैं यहाँ पर। वीडियो में हम बातें क्या क्या आपको बताने वाले हैं, क्या क्या टॉपिक हम यहाँ कवर करके आपको देंगे। तो इस मैच का बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन कौन होगा, बेस्ट टीम क्या होगी, हेड टू हेड की बात करेंगे, स्टेडियम की बात करेंगे, रिसेंट जो भी मैचेस खेले गए हैं वेन्यू पे सारे खिलाड़ियों की recent form, head to head venue पे क्या परफॉर्मेंस है, प्लेयर बैटल की बात करेंगे और विनिंग प्रोबेबिलिटी, यहाँ विनिंग प्रोबेबिलिटी इंपॉर्टेंस है और इस मैच की ग्रैंड लीग पिक और ग्रैंड लीग टीम क्या होगी। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम यहाँ पर Himachal Pradesh cricket association stadium Dharamshala में ये मुकाबला खेला जाएगा। गाइस देखो बैलेंस पिच है, पेसर को यहाँ ज्यादा मदद है स्पिनर के कंपैरिजन में। Average score in first inning 180 का है। अगर हम हाईएस्ट की बात करें तो पंजाब खुद बनाया है यहाँ पर 232 पे दो विकेट है। लोएस्ट की बात करेंगे वो भी पंजाब ने बनाया, 116 पे पूरी टीम चलती बनी थी। टोटल नौ मैच खेले गए हैं जिसमें देखो फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने छह बार मैच जीता है और सेकंड बैटिंग ने तीन मैच जीता है। नौ में से आपके दो मुकाबले हुए हैं दो सौ डेढ़ सौ से नीचे वाले और चार मुकाबले हुए हैं एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी, तीन मैच एक सौ नब्बे प्लस का मैच हुआ है। तो आप देखो जो सात, नौ में से सात मैच जो हुए ना वो आपके 170 प्लस के मैच हुए, मतलब कि एक फिर हाईएस्ट स्कोरिंग मैच, जैसा कि इस ipl में बहुत कॉमन हो गया है, मतलब हाईएस्ट स्कोरिंग मैच देखना, एक और हाईएस्ट स्कोरिंग मैच आपको देखने को मिलने वाला है। आखिरी कुछ मैच देख लेते हैं जो रिसेंटली वेन्यू पे खेला गया है। तो लास्ट मैच जो कि खेला गया था पंजाब और राजस्थान के बीच में, ये मैच अगर आप देखोगे ना यहाँ पर भी 187 का स्कोर फर्स्ट इनिंग में बना है। राजस्थान ने चेस भी कर लिया, विकेटें गिरी है ग्यारह जिसमें से नौ विकेट निकाला है पेसर ने, मात्र दो विकेट मिली आपके स्पिनर को। एक और मैच देखेंगे, दिल्ली पंजाब का मैच था, यहाँ पर भी देखो दिल्ली ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए दो सौ तेरह मारा था, हाँ, और यहाँ विकेटें गिरी थी दस, दस में से सात विकेटें निकाला है पेसर ने और मात्र एक विकेट मिला है आपके स्पिनर को। एक इंटरनेशनल मैच देखेंगे, थर्ड लास्ट मैच जो यहाँ खेला गया था इंडिया श्रीलंका का मैच था ये दो हज़ार बाईस में, यहाँ पर स्कोर देखो कम बना था, ठीक है, इंडिया ने चेस करते हुए जीता था, विकेटें नौ गिरी है जिसमें से आठ विकेट पेसर ने निकाला है, मात्र एक विकेट स्पिनर को मिली। और तीनों ही मैच में आप देखो स्पिनर का रोल बहुत कम है यहाँ पर, ठीक है, और ये रन बन सकते हैं यहाँ अच्छे खासे, विकेट ज्यादा नहीं गिरेगी। तीनों ही मैच में नौ दस के राउंड विकेट गिरी है। नौ दस का मतलब आप समझ सकते हो कि बॉलर्स इतना ज्यादा पॉइंट आपको नहीं दिलाएंगे, ठीक है। तो वेन्यू भी डिपेंड बहुत करता है यहाँ पर कि आप किस वेन्यू पे टीम बना रहे हो, उसके अकॉर्डिंग ही हमको टीम क्रिएट करनी है। बात करेंगे दोनों टीम की प्लेइंग इलेवन क्या होगी और सीधे सीधे किस प्लेयर के साथ आपको जाना है और सीधे सीधे किसको ड्रॉप करना है, यही मैं समझाऊंगी। देखो सब कुछ समझ आ जाएगा। पंजाब किंग्स की तरफ से ओपन आएंगे जॉनी बेयरस्टो, उनका साथ देते हुए दिखेंगे Prabhsimran Singh, one down batting आएंगे Rilee Rossouw, back to back Sam Curran, Jitesh Sharma, Shashank Singh, Ashutosh Sharma, Harpreet Brar, Harshal Patel, Kagiso Rabada, Rahul Chahar, Arshdeep Singh. Arshdeep को लेके आना इस मैच में, रबाडा हर्षल में से किसी एक को ला सकते हो। Rabada is more safe than Harshal Patel. हालांकि रिसेंटली हर्षल के स्टैट्स बहुत अच्छे हैं, तो आप यहाँ पर हर्षल के साथ भी जा सकते हो। पंजाब फर्स्ट बैटिंग बॉलिंग करेगी, तीनों गेंदबाज आप लेके चलो। सैम करन मस्ट पिक है जो आपको गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों से पॉइंट देंगे। मुझे लग रहा है इस मैच में आपको जॉनी बेस्टो को लेना चाहिए और यहाँ पर आपको जाना चाहिए शशांक सिंह के साथ। तो ये जो मेरे छह पिक हैं ये मेरे फिक्स पिक हैं पंजाब की तरफ से। यहाँ पर एक चेंज हम कर सकते हैं कि आप यहाँ पर रबाडा में से किसी रबाडा हर्षल में से किसी एक को ड्रॉप करके आप रिले रोसो के साथ जा सकते हो, क्योंकि लास्ट मैच अच्छा खेला है इस वजह से ये है, ठीक है। सीधे सीधे ड्रॉप किसको करना है, सीधे सीधे ड्रॉप करना है आशुतोष को, सीधे सीधे ड्रॉप करो यहाँ पर हरप्रीत ब्रार को, यहाँ पर सीधे सीधे आप ड्रॉप करो प्रभसिमरन सिंह को। तीन प्लेयर यहाँ पर पंजाब की टीम में आपको नहीं लेके आने हैं, एकदम एग्जैक्ट मैं बता रही हूँ, ये तीन प्लेयर आपको नहीं लेके जाने हैं। आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है तो आप राहुल चहर को ट्राई कर सकते हो, आप जितेश को ट्राई कर सकते हो, रोसो देखो रोसो को ड्रॉप भी कर सकते हो, स्मॉल लीग में ले भी सकते हो, स्मॉल लीग के सेफ खिलाड़ी होंगे, सारे ओपोनेंट लेके ही आएंगे इनको, ठीक है। यहाँ परफॉर्म करे ना करे लेकिन सबके टीम में होंगे तो आपका लॉस नहीं होगा इनके वजह से। बाकी बात करेंगे चेन्नई की तरफ से हमारे फिक्स प्लेयर, रोटेट प्लेयर और यहाँ पर ग्रैंड लीग प्लेयर और यहाँ ड्रॉप किसको करना है। तो यहाँ चेन्नई की तरफ से ओपन आएंगे अजिंक्य रहाणे, उनका साथ देते हुए दिखेंगे Ruturaj Gaikwad, one down batting आएंगे Daryl Mitchell, back to back Shivam Dube, Moeen Ali, Ravindra Jadeja, M S Dhoni, Sameer Rizvi, Shardul Thakur, Tushar Deshpande, Richard Gleeson and Matheesha Pathirana. कुछ इस प्रकार रहेगी चेन्नई की प्लेइंग इलेवन, जिनमें गाइस आपको कंफर्म पिक लेके चलना है ऋतुराज को लगातार हर मैच में अच्छी परफॉर्मेंस देते हुए, मतलब मैं सोच रही हूँ कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में ऋतुराज का नाम होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे शिवम दुबे का, यहाँ पर शिवम दुबे को लेके आओ, लास्ट मैच नहीं खेला था, अच्छा यहाँ आप चल सकते हैं। जडेजा इस मैच के इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी देखो आपको किसके साथ जाना है, ये तीनों गेंदबाज, ये छह पिक जो है मेरे इस मैच के फिक्स प्लेयर है, ठीक है। ड्रॉप किसको किसको करना है, यहाँ पर आप ड्रॉप करो, ऑलमोस्ट आंसर रिजवी को ड्रॉप करो, शार्दुल को ड्रॉप करो, मोइन अली को ड्रॉप करो। मोइन अली हो सकता है इस मैच को खेले भी ना, मोइन अली के प्लेस पे तीक्ष्णा भी खेल सकते हैं इस मैच में। हालांकि देखते हैं अभी अपडेट क्या आती है। यहाँ पर आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, डेरियल मिचेल को ट्राई कर सकते हो, धोनी को ट्राई कर सकते हो, या फिर रहाणे को। रहाणे भी काफी टाइम से परफॉर्मेंस नहीं आई है, तो रहाणे को भी आप चाहो तो जीएल में रहाणे डेरियल मिचेल में से रोटेट करके किसी को ट्राई कर सकते हो। आगे बात करेंगे गाइस, देखो यहाँ बात हुई है प्लेइंग इलेवन की, बहुत सारी बातें हो गई है। अगर अब हम बात करें यहाँ पर प्लेयर्स बैटल की बात करेंगे, किस बल्लेबाज को कौन सा गेंदबाज फंसा सकता है, तो प्रभसिमरन सिंह की बात करें, जडेजा की चौथी गेंद पे आउट हुए हैं, ग्लीसन की पहली गेंद पे, जितेश को देशपांडे की ग्यारहवीं गेंद, शार्दुल की छठी गेंद पे, आज सैम करन को मोइन अली की नौवीं गेंद, पथराना की छठी गेंद, देशपांडे की तीसरी गेंद, जीरो पे आउट। यहाँ जॉनी बेयरस्टो की बात करेंगे तो जडेजा के अगेंस्ट इकतीस गेंद में, दीपक चहर के अगेंस्ट बाईसवीं गेंद पे, शिवम दुबे की दूसरी गेंद।
इवन फिर भी मुझे लग रहा है बेस्टो के स्टैट्स अच्छे हैं और बेस्टो बहुत अच्छे फॉर्म में भी चल रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ गेंदबाज जो दिख रहा है मुझे देश पांडे दिख रहे हैं, जडेजा दिख रहे हैं, ग्लिसन दिख रहे हैं, ठीक है। ये कुछ प्लेयर हैं जिनका नाम बार बार आ रहा है। देश पांडे भी इस मैच में काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे, ग्रैंड लीग का हिस्सा बन सकते हैं। बाकी अब बात करेंगे यहाँ पर सीएसके के बल्लेबाजों की, तो सीएसके के अगर बात करें गायकवाड़ को रबाडा ने तैंतीस गेंद में दो बार चलते बना किया, अर्शदीप की चौवालीस गेंद में तीन बार, शिवम दुबे की बात करेंगे रबाडा की 27 गेंद में दो बार, अर्शदीप की 15 गेंद में दो बार, हरप्रीत बरार की पहली गेंद पे आउट हुए थे। यहाँ रहाणे को बरार ने पांचवी गेंद पे, रबाडा की चौबीसवीं गेंद, अर्शदीप की बारहवीं गेंद, राहुल चहर की नौवीं गेंद। यहाँ हर जडेजा को हर्षल पटेल की सत्ताईसवीं गेंद, रबाडा की सोलहवीं गेंद, अर्शदीप की चौदहवीं गेंद, राहुल चहर की पच्चीसवीं गेंद। अर्शदीप, रबाडा और इसके बाद राहुल चहर के स्टैट्स यहाँ काफी अच्छे हैं सीएसके के बड़े बड़े खिलाड़ियों के अगेंस्ट। तो गाइस विनिंग प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी, किस टीम के जीतने के चांसेस हाई रहने वाले हैं? मुझे लग रहा है इस मैच में चेन्नई सुपर की बाउंस बैक करेगी और इस मैच को जीतेगी, ऐसा मुझे लग रहा है। आपको क्या लग रहा है कौन जीतने वाला है? जो भी लग रहा है कमेंट करके बताइएगा, अपनी ओपिनियन जरूर बताइएगा, मुझे भी पता चलना चाहिए। जैसे मैं अपनी ओपिनियन एकदम स्ट्रांगली देती हूँ, आप भी बताना कि मैच कौन जीतेगा। रिसेंटली अगर करंट फॉर्म की बात करें तो सीएसके ने आखिरी पांच में से दो मैच जीते। वहीं बात करें पंजाब किंग्स की, इन्होंने भी आखिरी पांच के दो मैच बैक टू बैक लगातार मैच जीत के आ रही है। तो यहाँ पर देखो गाइस, अब हमारा क्वालिटी कंटेंट स्टार्ट होने वाला है। हर एक प्लेयर के बारे में आपको सारे स्टैट्स बताने वाली हूँ कि प्लेयर की रीसेंट फॉर्म क्या है, धर्मशाला पे क्या परफॉर्मेंस है और सामने वाली टीम के अगेंस्ट। तो अब ध्यान देना, एक एक प्लेयर के बारे में आपको ऐसा ऐसा बताने वाली हूँ कि आप यहीं से सब कुछ क्लियर करके जाओगे। रिले रोसो की रीसेंट परफॉर्मेंस देखो, लास्ट दो मैच में ठीक ठीक पारी आई है, बीस पच्चीस रन से ज्यादा आपको ये खिलाड़ी नहीं देगा सीएसके के अगेंस्ट। पांच मैच में तिरानवे रन, वेन्यू पे एक मैच खेला है, बयासी रन मारा है वहां पर, ठीक है। फिर अब सिमरन सिंह की बात करेंगे जिनको कि लास्ट मैच में परफॉर्मेंस नहीं आई थी, उससे पहले हाफ सेंचुरी, उससे पहले भी तीस प्लस की पारी खेली थी। मुझे लग रहा है इस मैच में ये नहीं चलेंगे सीएसके के अगेंस्ट। दो मैच पचपन रन, वेन्यू पे दो मैच चौबीस रन है। जॉनी बेस्टो की बात करेंगे जिनकी आखिरी पांच में से देखो लास्ट दो मैच में अच्छी परफॉर्मेंस आई है सीएसके के अगेंस्ट, सात मैच एक सौ तिरालीस रन, लेकिन धर्मशाला के मैदान में अभी तक बेस्टो ने कदम नहीं रखे हैं। बाकी सैम करन की अगर हम बात करें यहाँ पर तो गाइस देख सकते हो दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, लास्ट मैच विकेट नहीं मिली थी, छब्बीस रन बनाया था, ठीक है। सीएसके के अगेंस्ट चार मैच छप्पन रन चार विकेट, वेन्यू पे दो मैच साठ रन तीन विकेट, परफॉर्मेंस अच्छी है सैम करन की। जितेश की बात करेंगे जो कि लास्ट दो मैच से बैटिंग नहीं आई है, उसके पहले तीन मैच फ्लॉप है। और इस मैच में मैं आपको बता के चल रही हूँ, अगर स्टार्टिंग में देश पांडे विकेट लेके जाएंगे, जितेश की बैटिंग आएगी और जितेश आपको चालीस पैंतालीस रन अगर वहां कर देते हैं तो ग्रैंड लीग के ट्रंप प्लेयर बन जाएंगे, जो कि सामने कोई लेके नहीं आएगा, ठीक है। लेके आएंगे लोग, लेकिन आप मैक्सिमम लोग नहीं लेके आएंगे।
सीएसके के अगेंस्ट दो मैच सैंतालीस रन, वेन्यू पे दो मैच चौवालीस रन। शशांक की अगर हम बात करें यहाँ पर, जो कि मैक्सिमम सारे मैच में अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, मौका मिलेगा तो तोड़ेगा ये खिलाड़ी। सीएसके के अगेंस्ट दो मैच में चालीस रन, यहाँ पर अगर बात करें धर्मशाला में अभी तक एक भी मुकाबला नहीं खेला है। राहुल चहर जो कि कंसिस्टेंट आखिरी तीन मैच से विकेट निकाल रहे हैं, यहाँ पर सीएसके के अगेंस्ट बारह मैच में बारह विकेट, वेन्यू पे दो मैच में एक wicket. Just because of spin गेंदबाज मुझे लग रहा है राहुल चहर को यहाँ इतनी मदद नहीं मिलेगी। कगिसो रबाडा की बात करेंगे, लास्ट तीन मैच में परफॉर्मेंस नहीं आई है, दो विकेट मिनिमम कगिसो यहाँ लेके जाएंगे। सीएसके के अगेंस्ट नौ मैच में नौ विकेट है, वेन्यू पे दो मैच में दो विकेट है। यहाँ बात करेंगे हर्षल पटेल की, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करते हैं। यहाँ पर आपके बल्लेबाजों को हर्षल पटेल फंसा सकते हैं, जो इनकी करंट परफॉर्मेंस है। आखिरी पांच मैच में देखो चार मैच में विकेट मिली है, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिली है। यहाँ दो से तीन विकेट हर्षल को भी मिलेगी, दो विकेट कंफर्म मिलेगी। सीएसके के अगेंस्ट परफॉर्मेंस अच्छी है, देखो नौ मैच में चौदह विकेट, लेकिन धर्मशाला के मैदान में गेंदबाजी नहीं कराई है इस गेंदबाज ने। आगे अर्शदीप की बात करेंगे, जो कि काफी कंसिस्टेंट आखिरी तीन मैच से विकेट ले रहे हैं, एक विकेट मिल रही है। सीएसके के अगेंस्ट छह मैच सात विकेट, वेन्यू पे दो मैच एक विकेट। आशुतोष शर्मा जिनको लास्ट आप तीन मैच में देखो दो मैच से बैटिंग का मौका नहीं मिला, उससे पहले तीन रन बने। यहाँ पर ग्रैंड लीग में आशुतोष को भी रोटेट कर लेना किसी किसी टीम में, ठीक है। सीएसके के अगेंस्ट मैच खेला नहीं है इस खिलाड़ी ने, वेन्यू पे भी मैच खेला नहीं है। हरप्रीत बराड़ की बात करेंगे, जिनको देखो काफी टाइम से ये विकेट किसी भी मैच में नहीं मिली थी, लास्ट मैच दो विकेट चेन्नई के अगेंस्ट मिली है, ठीक है। तो अभी आप ये मत समझना कि फिर से वही होगा, हर बार सेम सिचुएशन नहीं होती है। वो वेन्यू कुछ और थी, चेपॉक की वेन्यू थी, यहाँ धर्मशाला का मैदान है। चेन्नई के अगेंस्ट चार मैच दो विकेटें, वेन्यू पे एक मैच खेला है जहां विकेट नहीं मिली। और देखो स्पिनर को मैं बार बार बोल रही हूँ, मदद यहाँ ज्यादा मिलेगी नहीं, ठीक है। पंजाब के आप एक्स्ट्रा प्लेयर, बेंच प्लेयर के स्क्रीनशॉट ले लो, कोई भी चेंजेस होते हैं यहाँ कोई भी प्लेयर खेलता है तो आपके पास सारे स्टैट्स होने चाहिए। पंजाब की बॉलिंग ऑर्डर की बात करें तो पावर प्ले में बॉल डालेंगे Arshdeep Singh, Kagiso Rabada, Sam Curran middle over में Harpreet Brar, Kagiso Rabada, Rahul Chahar, Sam Curran, Harshal Patel, death में Arshdeep Singh, Kagiso Rabada and Harshal Patel. Harshal Patel के चार ओवर, स्पेशली ये डेथ के ओवर जहां विकेट मिलती है इनको, ठीक है। ब्रार के बीच में आएंगे दो से तीन ओवर, राहुल चहर के दो से तीन ओवर। पावर प्ले के आपके तीनों बॉलर बहुत इंपॉर्टेंट इस मैच में रहेंगे, अर्शदीप, कगिसो रबाडा या बात करें सैम करन की, तीनों गेंदबाज को यहाँ लेके चलना। अगर पंजाब यहाँ पर पहले बैटिंग करती है तो तीनों गेंदबाज रहेंगे, अगर फर्स्ट बॉलिंग करती है तो आप हर्षल पटेल को भी अपनी टीम में रख लेना। गाइस अब चेन्नई सुपर किंग के खिलाड़ियों की बात करेंगे, ऋतुराज गायकवाड़ की अगर हम यहाँ परफॉर्मेंस देखें तो आप देखो लगातार तीन मैच से बड़ी बड़ी पारियां आ रही है, एक सेंचुरी, उसके बाद लगातार दो हाफ सेंचुरी। इस मैच में भी ये खिलाड़ी कंप्लीटली फ्लॉप नहीं जाएगा। पंजाब के अगेंस्ट छह मैच एक रन, वेन्यू पे मैच खेला नहीं है। अजिंक्य रहाणे जिनकी लास्ट मैच में 29 रन बनाए थे, इस मैच में 30-35 रन ये खिलाड़ी बना सकता है। पंजाब के अगेंस्ट दो मैच में इकतालीस रन, धर्मशाला पे मैच नहीं खेला है। डेरिल मिचेल की बात करेंगे, आखिरी पांच मैच में सिर्फ एक मैच में एक खिलाड़ी खेला है, बाकी लास्ट मैच में भी एकदम completely out of form. Punjab के अगेंस्ट एक मैच एक रन, पंजाब के अगेंस्ट ही वो मैच था। वेन्यू पे परफॉर्मेंस अभी तक किया नहीं है। शिवम दुबे की अगर हम बात करें आखिरी कुछ मैच की, तो गाइस देखो आखिरी पांच में से चार मैच में पॉइंट दिया है। लास्ट मैच में बैटिंग से तो पॉइंट नहीं दिए थे, पहली गेंद पे आउट हुए थे, लेकिन विकेट एक लेके गए थे वहां पर, ठीक है, तो पॉइंट दे दिया था पंजाब के अगेंस्ट पांच मैच, यहाँ पर 116 रन, धर्मशाला में मैच नहीं खेला। मोइन अली की बात करेंगे, दो विकेट तीस run zero wicket, last match last तीन मैच देखो कोई पॉइंट नहीं दिया है। पंजाब के अगेंस्ट पांच मैच इकहत्तर रन एक विकेट, धर्मशाला में मैच खेला नहीं है। जडेजा की बात करेंगे, सत्तावन run zero wicket, सोलह रन जीरो विकेट, यहाँ पर लास्ट मैच में भी फ्लॉप थे। और ये सीजन जडेजा के लिए भी ये ipl कुछ खास नहीं रहा है। पिछले सीजन जडेजा जिस तरह की फॉर्म में नजर आए थे, इस बार वो फॉर्म नजर अभी तक नहीं आई है। पंजाब के अगेंस्ट छह मैच में पचास रन तीन विकेटें निकाली है। धर्मशाला के मैदान में मैच खेला नहीं है अभी तक। यहाँ बात कर लेते हैं एम एस धोनी की। यहाँ पर लास्ट पांच मैच में आप देखो आखिरी तीन मैच से इनके बैटिंग भी नीचे आती है, तो इनसे आप ज्यादा उम्मीद भी नहीं कर सकते। पंजाब के अगेंस्ट पांच मैच में चौहत्तर रन, वेन्यू पे दो मैच खेला और साठ रन बनाए। शार्दुल की बात कर लेंगे आखिरी दो मैच, देखो ये खिलाड़ियों को तो वैसे भी यार विकेट बाय डिफॉल्ट मिलती है, मतलब कोई टैलेंट से मुझे शार्दुल का विकेट समझ में ही नहीं आता है कि शार्दुल को टीम में ले या ना ले। मैक्सिमम टाइम इनको नहीं लेना चाहिए मुझे लगता है। परफॉर्मेंस उस तरह की है नहीं। पंजाब के अगेंस्ट छह मैच में आठ विकेट, वेन्यू पे अभी तक नहीं खेला है। रिजवी की बात करेंगे जिनकी बैटिंग आती है नीचे, लेकिन लास्ट मैच में इनको ऊपर भेजा गया था। पंजाब के अगेंस्ट एक मैच खेला, इक्कीस रन बनाया, वेन्यू पे मैच नहीं खेला। आगे बात करेंगे तुषार देशपांडे की, जिनको देखो अभी बीच के कुछ मैच में परफॉर्मेंस नहीं आई थी, लास्ट के मैच में चार विकेट मिली, इस मैच में एक विकेट से ज्यादा मिलेगी नहीं। पंजाब के अगेंस्ट एक मैच में तीन विकेटें निकाली आप, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हो गाइज ये वाला मैच लास्ट में पंजाब के अगेंस्ट खेला था, एक मैच में चार विकेटें निकाली थी और यहाँ वेन्यू पे मैच खेला नहीं है। पथराना की बात करेंगे, सबसे कंसिस्टेंट गेंदबाज अगर हम बात करें यहाँ सीएसके के खेमे से, वो नाम है पथराना, जिनको हर मैच में विकेट मिली है। पंजाब के अगेंस्ट एक मैच खेला है, दो विकेट निकाला है। यहाँ पर गाइस देखो वेन्यू पे मैच नहीं खेला है। रिचर्ड ग्लीसन की बात करें, इनको भी आखिरी चार मैच में विकेट मिली है, लास्ट मैच में एक विकेट मिली थी। पंजाब के अगेंस्ट एक मैच में एक विकेट, वेन्यू पे इस खिलाड़ी ने भी मैच नहीं खेला है। आगे बात करेंगे यहाँ से, तो आप सीएसके के एक्स्ट्रा प्लेयर, बेंच प्लेयर के स्क्रीनशॉट ले लो। यहाँ पर गाइस कोई भी चेंजेस, हालांकि चांसेस बहुत लेस है, आपके पास सारे प्लेयर के स्टैट्स होने चाहिए, ठीक है। अब गाइस बात करेंगे यहाँ पर सीएसके की बॉलिंग ऑर्डर, तो पावर प्ले में बॉल डालेंगे Richard Gleeson, Tushar Deshpande, Shardul Thakur middle over में बॉल डालेंगे रविंद्र जडेजा, तुषार देशपांडे, शार्दुल ठाकुर, मोइन अली एंड पथराना। डेथ में बॉल डालेंगे Richard Gleeson, Pathirana and Deshpande. Pathirana की पूरी चार ओवर सबसे इंपॉर्टेंट गेंदबाज रहेंगे। मोइन अली के चांसेस बहुत कम इस मैच में खेलने के, जडेजा को हम लेके आएंगे, जडेजा बैटिंग से आपको पॉइंट दे सकते हैं। ग्लीसन यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट, ग्लीसन और पथिराना यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिख के ले जाओ, देश पांडव को भी ट्राई करो, ग्रैंड लीग स्मॉल लीग सब जगह अगर सीएसके पहली गेंदबाजी आती है तो शार्दुल को आप ड्रॉप कर सकते हो, हालांकि तीन से चार ओवर उनके भी होंगे। तो आप देख लो यहाँ पर से, क्योंकि अब हम बात करने वाले हैं PBKS vs CSK, यहाँ Punjab versus Chennai playing 11 2024 ये कुछ इस प्रकार रहेगी। बाकी Punjab versus Chennai best team today की बात करें तो विकेट कीपर में जॉनी बेयरस्टो, बैटर्स में बात करेंगे Daryl Mitchell, Rilee Rossouw, Shashank Singh, Shivam Dube and Gaikwad. Allrounder में Sam Curran and Ravindra Jadeja, bowling section में रिचर्ड ग्लीसन, यहाँ पर अर्शदीप सिंह एंड पथराना। तो ये कुछ इस प्रकार हमारी प्लेइंग इलेवन रहेगी जिसमें आप चेंजेस कर सकते हो। आप रोसू के प्लेस पे आप चाहो तो यहाँ पर रबाडा या हर्षल में से किसी एक को ले सकते हो, देश पांडे को ट्राई कर सकते हो। कैप्टेंसी के सबसे सेफ ऑप्शन है यहाँ पर सैम करन, वीसी के लिए गायकवाड़। आप इसको वाइस से वर्षा भी कर सकते हो। अगर आप रिस्क टेकर हो तो आप यहाँ पर मुझे लग रहा है शिवम दुबे को वीसी बना के चलो और कैप्टन आप किसी गेंदबाज के साथ जाओ। यहाँ पर कैप्टेंसी के लिए आप या तो ग्लीसन के साथ जाओ या पथराना के साथ जाओ। एक बेस्ट यहाँ पर ऑप्शन इस तरीके से भी आप क्रिएट कर सकते हो। तो स्क्रीनशॉट ले लो, सेम टीम के भी साथ जाओगे। इस मैच में जबरदस्त विनिंग होने वाली है गाइस, साठ से सत्तर परसेंट तक के कॉन्टेस्ट जीतने से कोई नहीं रोक सकता। यहाँ आप ये बात लिख के ले सकते हो। बाकी ये बात हुई है स्मॉल लीग की। ग्रैंड लीग में जैसे हर दिन हमारा एक ट्रम्प होता है, तो यहाँ आज का हमारा ट्रम्प है Ruturaj Gaikwad, Shivam Dube, Sam Curran and Shashank Singh. ये कुछ प्लेयर हैं जो मुझे लग रहा है इस मैच में चलेंगे। बाकी देखो यहाँ पर मुझे लग रहा है आप ग्लीसन का नाम भी ले लो, ग्लीसन भी अच्छा कर सकते हैं, ये भी नाम हो सकता है। तो ये चार ऑप्शन है सीबीसी के लिए जो मुझे लग रहा है इस मैच में धमाल मचा सकते हो और ग्रैंड लीग में आपको सबसे ज्यादा पॉइंट दिला सकते हैं। सीबीसी क्रिएट करो, रोटेट करो। बाकी आपको याद है ना प्लेइंग इलेवन कितने पॉइंट की बनानी है, 85 से 87, उससे ऊपर जाना नहीं है। और ग्रैंड लीग के लिए आपको वही कॉम्बिनेशन रखना है, सात फिक्स प्लेयर और आपके तीन से चार प्लेयर वो रखने हैं जिनके सिलेक्शन परसेंटेज होंगे जीरो से तीस परसेंट वाले। इसी कॉम्बिनेशन में जिसका ओवरऑल टोटल पॉइंट मिला के आपका बनेगा 85 से 87 का। सेम कॉम्बिनेशन पे आप टीम क्रिएट करो, ग्रैंड लीग के नजदीक ना पहुंच गए, आपके जीतने के चांसेस हाई ना हो गए तो आप आगे मुझसे कहना। बाकी गाइस देखो हर दिन हमारी टीम जिस तरह से जा रही है, हमारा कॉम्बिनेशन, हमारी जो बातें हैं जो वीडियो में आपको बताई जाती है, अगर आप उसके अकॉर्डिंग टीम बनाते हो आपको जीतने से मैच में कोई नहीं रोक पाएगा। बाकी जिस दिन साथ दिया उस दिन भी आप जीतोगे और मुझे लग रहा है कि आप अच्छा कर सकते हो। आपको थोड़ा अपने पर कॉन्फिडेंस होना चाहिए। बाकी गाइस देखो हमारी जो फाइनल टीम आती है वो आती है हमारे Telegram channel fantasy cricball पे, तो सबसे पहले जाके टेलीग्राम से जुड़ जाना है, जो आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, पिन किया हुआ है। तो फटाफट जाओ आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाओ। और आज का हमारा गिव अवे क्वेश्चन ये रहने वाला है कि इस मैच का प्लेयर ऑफ द मैच कौन बनने वाला है। और देखो सेकंड क्वेश्चन जो है ना थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है कि यहाँ पर मोस्ट चौके, यहाँ पर सिक्सेस नहीं मैं पूछने वाली हूँ, सबसे ज्यादा यहाँ पर मोस्ट फोर कौन मारने वाला है। दोनों क्वेश्चन का आंसर देने के साथ साथ आप हैशटैग भी लगा देना PBKS vs CSK, या फिर आप लगा देना PBKS vs CSK, Punjab versus Chennai hashtag लगा देना। तो गाइस देखो मैंने इतनी सारी बातें आपको बता दी है पूरे कॉन्फिडेंस और हाई मोटिवेशन के साथ, क्योंकि Telegram पे जिस तरह के आपके पॉजिटिव फीडबैक आए हैं लास्ट कुछ वीडियो को लेकर, तो यहाँ थोड़ा कॉन्फिडेंस हाई हुआ है। ऐसे ही आपके अच्छे अच्छे फीडबैक की जरूरत होती है, तो अच्छे अच्छे कॉमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। मैंने अपना 100% काम किया, अब आपकी बारी है लाइक कमेंट शेयर करने की। तो गाइस वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करिएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट मैच के नेक्स्ट वीडियो में, सारी बातें करेंगे यहाँ पर, और बाकी आप Telegram ज्वाइन कर लेना, इंस्टा भी आप फॉलो कर सकते हो।